नमस्ते दोस्तों वेलकम बेर तो यदियन दिति का यूट्यूब चैनल आज मैं आप सभी के सामें इस वीडियो में आप तो मैं यह बताऊं में करना चाहिए क्यों करना चाहिए कैसे करना चाहिए कहा करना चाहिए या हम कब कर सकते हैं इन सर्विस अवालों की जबाब इस वीडियो में है प्लीज अंद तक जरूर देखिए ला मेडेशन क्या होता है मेडेशन एक ध्यान एक आकरिता किसी भी चीज़ पर होना उसको हम मेडेशन कहते हैं अब यह क्यों करना चाहिए इसके तो बहुत फायते हैं पर एक मेडेशन करने से एक जीवन में सुख, साम्ती और समुर्थी चरूर आती है कोई भी कैसी परिशानी और इस परिशानी और का हल सिर्फ एक ध्यान है, सिर्फ एक एक कामदता है, सिर्फ एक meditation है तो इसको कैसे करना चाहिए, पैसे तो यह बहुत बोरिंग होता है, कोई भी नहीं करता, मुश्किल बहुत होता है बट कैसे करना चाहिए आज मैं आपको यह बताती हूँ सबसे पहले meditation को आप कहीं भी कर सकते हैं चाहें वो office हो, घर हो, बाहर हो, chair पर हो, bed पर हो, plane floor पर हो कहीं भी आप meditation को कर सकते हैं ऐसा नहीं है कि morning का time हो, evening का time हो जब भी आप चाहें, आपको शान्त हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तब ही आप ध्यान लगाना शुरुवाद करते हैं सबसे पहले validation लगाने के लिए आप place लूनेंगे place लूननी को ज़रते हैं, जहां आप बैठे हो, पस एक comfortable position पे आसानी से आप बैठ से लिए, बैठने के बाद आपको क्या करना है, आपको कोई भी बाहर की आवाज नहीं सुनी, तो क्या करेंगे आप, आपको कोई भी ear word या ear plug का इस्तमाल कर सकते हो, जैसे मैं ये ear plug का इस्तमाल कर रहे हूं, ear plug क्योंकि आवाज हमको नहीं सुनी, आप cotton लगा सकते हैं, लेकिन cotton में क्या होते हैं, पोर होते हैं, उसे आवाज आ सकती है, तो market में ear plug मिलते हैं, for meditation के लिए, आपको अपने कानों पे लगाएंगे, इससे क्या होगा, आपके एक अंदर पैक्यू मलेगा, उठ जाता, हमें क क्या करना है, उर्चा को अपने अंदर लेनी है, पाबर को लेना है, तो उसके लिए सबसे पहले मैंने ear plug लगा या है, उसके बाद मैंने अपनी body को एक तम ठीला चोड़ा है, उसके बाद तौनों हातों को हम यहां पर रखेंगे, हमें उर्चा चाहिए, तो उसके लिए हम हातों को अपने यहां रखेंगे, आखें बंद करेंगे, आखें बंद बड़ी कोमलता के साथ हम उनको बंद करेंगे, आखें बंद करने के बाद हम तीन लंबी घहरी सासे लेंगे, तीन लंबी सासे लेने के बाद अहुट सासों को काउंट करेंगे, बंद करेंगे, बंद करेंगे, बंद करेंगे, तेन, नाइन, एट, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, लास्ट, एक दर्म शान्थ, 0, जब बोड़ी आकी शान्थ अबस्ता में चली जाए, तो एक फोकस करना अपनी सासों बर, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, उन सासों की आवाजों को सुनना, जब हम अपनी सासों की आवाजों को सुनते हैं, तो वहां से पचली से बहुत पारिक एक आवाज सुनाए देगी, वह अवाज इतनी अच्छी होगी कि आप बाहर की बातावरर को आप सुनना पसंद भी नहीं करोगे, धीरे धीरे जब आपका ध्यान लगता जाएगा अपनी सासों के ध्यान लगने के लिए फिर एक दिल की धर्टन आवाज आएगी, यह अवाजें ही हमारे अंदर एक उचा पैदा करती है, जब आप ध्यान से सुनों के इन आवाजों में से सिर्फ एक ही आवाज निकलती है, वो आवाज है, ओ, ओ, जब आप इस धिहान में बैठोके, अपनी सासों को फुक्स करोके, तो आप कुछ टाइम बादी एक अवाज सुनाई दिले, जिससे आप सब्जिएगा कि मेरा रिजल्ट आ चुका है, यही एक मेडिटेशन है, यह एक तरीका है मेडिटेशन का, अब हम बात करेंगी दूसरे तरीके की तरफ, वो दूसर तरीका है अपने हाथों को इस स्मुद्रा में लेकर अपने फुटनों पर रखेगे, अब हम सरीर को धीला छोड़ते हुए, एक दम शान होते हुए, अपने आपको जानने की कोशिश करेंगे। मन चाहेगा कि मेडिटेशन ना करूँ, ना करूँ, लेकिन जब आप खुद ध्यान में ब्रेट जाओगे, तो मन भी पापस आजएगा। मन जहाँ जाता है उसे जाने दो, उस पर कंट्रोल नहीं है, लेकिन अपने आप पर कंट्रोल है, अपनी बोडी पर तो कंट्रोल है। आप आखे बंद करके इस ध्यार में बढ़ेंगे और अपने आप से बाते करेंगे। मैं क्या हूँ? मैं कौन हूँ? मैं यहाँ किस लिए हूँ? इन बातों कर आप विचार करेंगे, आपको अपने अंदर सुख, सम्रत्ती, शान्ती, बाहर पही नहीं आपको अपने अंदर ही मिलेगी। मैं कुछ अफर्मेशन बाते हैं जिनसे आप जिहान को लगा सकते हूँ? आप मन को एकाफ रिफर सकते हूँ? उन बातों को आप एक सांद प्लेस में इयर बट लगा पर आप दोरा ही हैगा। मैं एक सुन्दर और पवित्र आत्मा हूँ। यह आत्मा बहुत खुश है। इस आत्मा को कुछ भी नहीं चाहिए। सिर्फ चाहिए प्रभु का चिंतन। इस आत्मा के पास सब कुछ है। सुख, सम्रती, पैसा। सब कुछ है। बाहर कुछ ने सब इस आत्मा के पास है। मेरा शरीर तो एक नश्वर शरीर है। सरीर को सुख चाहिए। लेकिन सुख कहां से मिलेगा। आत्मा से। आत्मा वो पवित्र है। वो सुन्दर है। ओव शाती, ओव शाती। अपने आप से विचार करो कि मेरा क्या कर्म है। मुझे क्या करना चाहिए। अपने इस जीवन का लक्षे क्या है। इस संसार में तो सिर्फ तुखे तुखे। सुख सांती तो हमें आत्मा देती है। ओम शांती, ओम शांती। इस आत्मा को एक परमात्मा चाहिए। जिस परमात्मा ने आत्मा को जनम दिया। उसका दाखला तहनेवार बुलना चाहती है। ओम शांती, ओम शांती। ओम शांती, ओम शांती। यह आत्मा को बहुत खुश है। हमेशा उश्कुराब्दी रहती है। ओम शांती, ओम शांती। जीवन का लक्षे है। इस संसार में सभी का बना करो। द्यान में ओते तोते परमात्मा से बात हैं करते करते। अपने द्यान को एकात्र करो। ओम शांती, ओम शांती। अपने आपसे वादा करो। मैं हमेशा पुश रहो दिए। अपने अंदर जो एहिंकार है उसको मिटा दो। मैं कौन हूँ, मैं कुछ नहीं हूँ, मैं तो एक आत्मा हूँ। यह शरीप दो, जैसा आया जाल से चलब दो। अपने कर्मों पे द्यान दो। कर्म मन से, वाणी से और तन से तीनों प्रकार से होते हैं। लेकिन जो मन कर्मी है, जो मन से कर्म है उसको हमेशा अच्छा होगा। जब मन से कर्म अच्छा होगा, वाणी से अच्छा होगा। जब वाणी से अच्छा होगा। तो आपकी हाथों से अच्छा होगा। जब सब कुछ अच्छा होगा, तो उसका फल भी बहुत अच्छा होगा। एक दम शांत सरी इस जीवन में हमारा उतेश्य क्या है उस उतेश्य को प्राप्त करना है वही एक सोचमें आप सोचो अध्यान को दीर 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 एक अग्र करों मन एक दम शीतल शांत पवित्र हो जाएगा सारे विचारों को शुन्य कर दूँ कोई विचार नहीं कोई समर्श्या नहीं इस लगाते हुए ऐसा बोलते हुए अब ने ध्यान का गिर्दर पंद्रह पीस जितनी भी देर आप एट सकते हो उस ध्यान कोई नहीं में आप रैठी है सारी सोच बहार चली जाएंगी और आपकी तन के साथ आपकी मन की सुद्धी भी होगी आपको बाहर साव अच्छा रहे बाँ ऐसे तियार के साथ पंद्रह वीस मिनट आप एटी है संद्रह वीस मिनट पाद अपने हाँ अपको इसे रग रहे हैं इस तरह से आपको पूरी रूचा बेचाएंगी अब कोशन यह आता है इती पर स्टोंपर यहां के बोलेंगे तो आपको बहुत अच्छा सुंदर एक तम शाथ लगीगा यह मैंटुरीटेशन का दूसर तरीका है मेटेशन के बहुत तरीके होते हैं लेकिन यह दो मेन है एक को अपको अपको करना और दूसरा बन आपको कितर दिः़ान लगाते- विये उसमें हो जागए यह meditation बहुत easy है और यह शुरुबात से ही आप start कीजिए यह शुरुबाती लोगों के लिए है जिन्होंने कपी नहीं क्या हो क्या सोचते हो क्या से करेंगे क्या करेंगे जब आप एक बार करोगे तो आप तो आपको इतनी खुशी मिलेगी इतनी हम्रती मिलेगी इतनी शांती मिलेगी कि आप भूल जाओगे कि क्या है हम किसके पीछे लगे है हमें तो सुपर सांती तो हमारे अंदर है लेकिन आप इसक से आए तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू कीजेगा और आगे मैं एक एडवांस मेडिटेशन ले कराऊंगी जिससे आप अपने आपको बहुत हलका और फ्री महसूस करोगे तब तक के लिए नमस्ते जैन जैमारत